1950 से लेकर 1970 तक का काल हिंदी सिनेमा का स्वार्नकाल माना जाता है इस दोरान कई कलाकारों के सशक्त अभिने से हिंदी सिनेमा अलग मुकाम पर पहुच गया था उन्ही कलाकारों में से एक थी वहिदा रह्मान उन्होंने एक लंबे अर्षे तक हिंदी सिनेमा के दर्शकों को अपनी मासुमियत सुंदर्दा और उम्दा अभिने के जादू से बांधे रखा था वहिदा रहमान का जनम तामिल नाडू राज्य के चेंगल पट्टू में तीन फरवरी 1938 को तमिल मुस्लिम परिवार में हुआ था उनके पिता जिलादिकारी जैसे उच्च पत पर थे वहिदा के जनम के नव साल बाद उनकी पिता की मृत्यू हो गई भरत नाट्यम रुद्यम में उन्होंने शिक्षा असिल की और भारतिय सिनेमा की मुख्यदारा में आने के लिए वह प्रयास करती रही इस दोरान हिंदी सिनेमा के प्रसिद्धा अभिनेता और निर्माता निर्देशक गुरुदत के संपर्क में वह आ गई और सिल्वर स्क्रिन पर वे चा गई 1956 में गुरुदत ने वह दारामान को देवानन के साथ CID में खलनाइके की भुमिका में लिया यह फिल्म सुपर इट रही 1957 में गुरुदत और वह दारामान की क्लासिक फिल्म पैसा रिलिज हुई यह फिल्म दोनों के प्रेम संबन्द को लेकर काफी चर्चा में रही कहा जाता है कि 1959 में रिलिज हुई फिल्म कागज के फूल उन दोनों के असफल प्रेम कता पर आधारिट थी बात के वर्षों में भी वहीदा ने 1960 में चौदवी का चांद 1962 में साहीब बीबी और गुलाम यह फिल्में की थी जिसमें से दोनों की जोड़ी खुब पसंद की गई थी फिल्मों में देवानन के साथ भी उनकी जोड़ी खुब जमी थी CID, 16 साल, काला बाजार, बात एक रात की, गाएड, रूप की रानी, चोरो का राजा आधी फिल्में होने की थी 1962 में गुरुदत की टीम से अलग होने के बाद वहीदा ने निर्माता निर्देशक, सत्यजीत रे की फिल्म अभी जान में काम किया उसी साल उनकी एक और सुपर हिट फिल्म 20 साल बाद रिलीज हुई 1964 में फिल्म कोहरा ने भी बॉक्स ओफिस पर कमाल दिखाया उनकी इस दोड़ के अन्य हिट फिल्मों में वर्ष 1967 में प्रदर्शित हुई फिल्म राम और शाम, पत्तर के सनम के अलावा प्रसिद्धा अभी निता सुनिल्दत के साथ एक फूल चार काठे मुझे जिने दो आधी फिल्में प्रमुख फिल्में थी राजश करना के साथ फिल्म खामोशी भी बॉक्स ओफिस पर सफल रही 1959 से 1964 तक वहिदार एमान सबसे अधिक मेहनताना प्राप्त करने वाली अभी नित्रय की सुची में किसरे स्थान पर थी 1966 से 1969 में वह अभी नित्री नंदा और मुतन के साथ दूसरे स्थान पर पहुँच गई 1974 में शादी के बाद वहिदार रह्मान ने फिल्मों में अपनी सक्रियता को कम किया 1976 से 1994 के बीच लगबग 24 फिल्मों में छोटी छोटी भुमिकाये की जैसे की अधालत, कभी-कभी, त्रिशूल, नमक हलाल, हिम्मत वाला, कूली, मशाल, अल्ला रखा, चान्नी जैसी फिल्मों में उन्होंने अभी नहीं किया संद दो नजार में उनकी पती के अमृत्यू के बाद वे अधाकरी के दुनिया में वापस लोटी और रंगद बसंती देली सिक्स जैसी सफल फिल्मों में चरितरा अभी नित्डी की भूमिका उन्होंने निभाई हिंदी फिल्मों के सुपरस्टार अ exhibiतब के साथ दो अलग-अलग फिल्मों में प्रेमी का और मा की भूमिका उन्होंने निभाई 1976 में फिल्म अदालत में प्रेमी का और 1978 में त्रिशुल फिल्म में उनकी मा का रोल निभाया अभी नेता निर्माता गुरुदत के साथ विफल प्रेम सबंद के बाद उन्होंने उनके सहक अलाकार कमल जित सिंग के साथ 1974 में शाधी कर ली उनके बैंगलोर में स्थित फार माउस में ही उन्होंने अपना बसेरा किया उनकी बेटी हुई उसका नाम काश्वी रेखी और बेटे का नाम सोहिल रेखी रखा उनके पती का वास्तविक नाम शशी रेखी था सन 2000 के दवरान बीमार होने के वज़े से वे अपने परिवार के साथ मुंबई बांदरा में बैंड स्थैंड स्थित साहिल बंगले में उन्होंना अपना बसेरा बसा लिया उनकी बेटी काश्वी रखी एक ज्वल्ली डिजाइनर है और बेटा एक मल्टीनेशनल कंपनी में कारियरत है हिंदी फिल्मों में अपने सरानिय योगदान के लिए वहिदा रह्मान को कई पुरोसकारों से सम्मानित किया गया है फिल्मफेर सर्वसरेश्टा अभिनेतरी बंगल फिल्मिशन पुरोसकार राष्ट्रे फिल्म पुरोसकार सर्वसरेश्टा अभिनेतरी फिल्मफेर लाइफटाम अचीवमेंट आवाड एंटियर राष्ट्रे पुरोसकार आंध्रप्रदेश सरकार इत्यादी पुरोसकारो इसके साथ ही पदमश्री और पदमभुशंजे से सरोच नागरिक सनमान भी उन्होंने प्राप्त किये हुए है वहिदा का मतलब लाजबाब होता है यह कहना गलत नहीं होगा कि हिंदी सिनेमा की सदाबार अभिनेतरी वहिदा रह्मान ने अपने नाम को सार्तक करते हुए हिं में कमेंट करके जरूर बताइए वीडियो पसंद आई हो तो लाइक शेर जरूर कीजिए चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आकों पर क्लिक करना ना भूले हमारी वीडियो आखरी दर्ग देखने के लिए धन्यवाद